नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे रासी फल धाम यूटूब चैनल में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला रासी वालों के लिए केसा रहेगा किन किन चीजों से इनको फायदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ किस रहेगी केरियर के सार हेगा बिजनेस और वेपार के सार हेगा और स्वास्त की महत पुन्चानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबांग का क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिल को अच्छा और बहतर बना सके दोस्तों आपकी वीरासी तूला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिश न करें और इसे आंतर तक जलूर देखें वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगाशे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नई हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें साथ हमें नोटिपिकेशन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तूला रासी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पोजेटिव रहने वाला है दोस्तों प्रपटिय अथवा इन्वेस्मेंट समंधी योजना को क्रियामिन करने का अनुकुल समय है घर में वास्तु समंधी नीमा का पालं करने से घर में सकारतमक भी आएगी बच्चों के केरियर से समंधी कुछ सूप समचार भी मिल सकता है आज आपका ग्रिस्थी समान है लेकिन किसी भी परतिस्थित बेक्ति से मुलाकात आपके लिए लाबदाय साबित हो सकती है कुछ बहतरी इंचानकारिया हासिल होगी नजदे की समंधीयों के साथ भी मुलाकात के अफसर बनेंगे और आपसी विचारों का भी आदान परदान होगा दोस्तों भाग की आप एक्छा कर्म पर विश्वास रखें अपनी किसी प्लानिंग को किर्याविंद करने से पहले पुर्न विचार जरूरी है इसे अपनी कामियों में सुधार लाकर उचित परनाम हासिल कर सकते हैं अपनी महनत और लगन के परनाम सिकर ही मिल सकते हैं दिन की सुराथ अनुकुल रहेगी वैस्ता के बावजुद आप अपने रूचित समंधी कारें के लिए भी समय निकाल लेंगे युगां को कोई कम्पिटेशन एकजाम समंधी उचित परनाम भी मिल सकता है दोस्तों किसी परिवारी समस्या को सुलजाने में आपका विशेश योगदान रहेगा लोग आपकी युगता की शाहर ना करेंगे दिन कुछ शमान ही व्यतित होगा लेकिन आप अपनी युगता से मन मुताबित कार में सफलता पाही लेंगे दोस्तों भगवान का हाथ आपके शर्पे है आप कोई भी काम करेंगे तो आवसी आप सफलता पाएंगे और अनिक जनकरियां अनिक चमतकरियां भी हासिल करेंगे गर के वारिष दोस्ता का असिरवाद और स्ने परिवार पर बना रहेगा अधात्मत से जुड़ी किसी विशेष बात को गहराई से जानने में रूची रहेगी और कुछ नहीं जानकरियां भी हासिल होगी किसी महत्यपुन यातरा को भी अस्तगित करने का नेने लेना उचीत रहेगा दोस्तो किसी भी नजदी की मित्र की सलह आपके लिए किसी विशेष काम को पूर्ण करने में सहता करेगी उधार दिया हुआ पैसा भी आपस मिलने की शंभावना है समाज में सेवी कारिके परती अपका विशेष योगदान रहेगा दोस्तो आपका नेगेटिव में किसी भी विप्रित परस्यतियां में अपना आत्म विश्वास बनाए रखें इससे जल्दी परस्यतियां समान भी हो जाएगी अपने कुरोध और एहम जैसी कम्यों पर सुधार लाएं नहीं तो कुरोध से कोई भी काम शफल नहीं होगा कुरोध से आपको सब काम में घाटा ही लगेगा इसलिए दोस्तों कुरोध पर कंट्रोल रखें तभी आप कोई काम में आगे बढ़ सकते हैं अपने कुरोध और एहम जैसी कम्यों पर सुधार लाएं इनकी वज़से कोई महतकुन आपसर हाथ से निकल शकते हैं कुरोध और आवेस को कंट्रोल नहीं रखेंगे तो आपको महतकुन आपसर हाथ से निकल शकते हैं दोस्तों व्यर्थ की गत्ति विदियों में ध्यान न देकर अपने कारे में ही वैस्त रहें। इसमें उचीद वजट बना कर चलना जरूरी है। कोई लोन लेने की योजना बनाई है तो उसे समझे अभी और अधिक जानकरियां लेने की जरूरत है। दोस्तों पुरानी नकार्तमा बातों की बज़े से किसी कर्यवी के साथ कलह किस्ती बढ़ सकती है। समयधारी से समयशिया को सुल जाने का प्रयाश करें। दोस्तों अपने उप्रवधियां का ज़्यादा दिखावा ना करें, किसी खास मित्र के साथ वेचारी मद्भेत की बज़े से दुरियां आएगी, आपके विरोधी जलन की भावना से नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए साबधान रहें, आपके वेहम और जिद्धी जैसे किसी के साथ समंध में खटास आ सकती है, विद्यार्थियों का अपने पढ़ाई के परति लपरवई करना ठीक नहीं है, परिवारी समस्यां को आप से समस्या दुवारा सुलजाने का प्रयास करें, गुस्य और योगों की वज़े से कलह बढ़ सकता है, दोस्तों गु बनते बनते बिगड़ भी सकते हैं, पढ़सियों के साथ वियर्थ के बाद बाद में नहीं उलजें, इनकी वज़े से आपके परिवार में अपतना परा सकता है, विद्यार्थियों अपने पढ़ाई को लेका लापरवार रहेंगें, दोस्तों आपके वैबसा समिंदे रा योग भी मिलेगा, वैबसा की करण परनाली में कुछ परिवर्तन करने की जोरत है, इसे वैबसा में गती आएगी, पर 30-30 लोगों के साथ समन्द खराप न करें, सरकारी करयाले में किसी परकार की राजनिती चल सकती है, दूसरों की माल में ध्यान न देकर आपने काम से ही म जाशे कुछ दिकतें भी आएगी, लेकिन बाद में आपका हल भी हो जाएगा, इस्टाब अथवा करमचारियों से समन्द कुछ दिकते रहेगी, नोकरे में काफी समय बाद आप अपना टार्गेट हासिल करने में शफल होंगे, सरकारी नोकरी में भी कोई महतपुन कारभा मिल सकता है, दोस्तों वैब साइग गति विदियां से समन्दी अभी कोई भी महतपुन नहीं ना लें, इसमें धेर और स्यम रखने की जोरत है, और अपिस मनाकार्तमा परवर्ति की लोगों से दूरी बना कर रखें, और अपने काम पर ही ध्यान दें, अपने कारपनाले में किये गए बदलाब से सकरत में परिना मिलेंगे, मेडियार ओनलाइन कारवे में ज़्यादा ध्यान दें, इसे वैब साइग को गति देने में साहिता मिलेगी, नोकरी में किसी भी सहयोगी के साथ व्यर्ति की भास में ना उलजें, वरना वो किसी कारण से आपको फंसा शकता है, दोस्तों आपके लव लाइफ में, परिवार में सुक सांती पूर्ण माहुल रहेगा, विप्रित लिंगी मित्र से मुलाकाद मन को प्रभूलित करेगी, तांपत जीवन में मधुरता रहेगी, प्रेम परसंगों के मामले में लापारवे दुरियां ला सकती है, समस्यां को सुल्जान में जीवन सात्य और परिवार जनों का पूरा शहयोग मिलेगा, प्रेम समन्द में अपने लव पार्टनर की भावनाव को कदर करें, दोस्तों पति-पत्न में भावनात्माग और विश्वास पूर्नी रिस्ता और गहरा होगा, प्रेम समन्द में जाहिर होने से परिवारि नाराजगे भी सहान करने पल सकती है, पति-पत्नी के भी समन्द से रहेगा, प्रेम समन्द में भावनात्मा ग्रूप से और अधिक नजदिकियां बढ़ेगी, दोस्तों प्रेम समन्द को विभा में बदलने के लिए परिवारिग में सलह मश्वरा हो सकता है, घर का वातारण भी सकरात्मा बना रहेगा, घर के बड़े बुजरुगा का आशिरवाद और सिने भी घर की विएस्ता को उचित बना कर रखेगा, किसी मित्र से मुलकात भी खुशी देगी, दोस्ता आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए, तो आपका स्वास्त ठीक र रह सकता है, इसलिए साबधान रहें, बरतमन बतारण से अपना बचाव रखें, नहीमित जाच भी करवाते रहें, दोस्तों इसमें पेट दर्द और भूखना लगने जैसी समस्या का सामना करना पर सकता है, हलका आहर लें, दोस्तों ज़्यादा ठाकान की वज़े से दर्द और कमजोरी महसुस हो सकती है, ध्यान और मेडिलिशन आवस्य करें, इससे स्वास्त में सुधार आएगा, स्वास्त को लेकर कुछ परिशानिया बनी रहेगी, लेकिन चिंता करने जैसी स्थिन ही है, थोड़ी सी साबधानी आपको स्वास्त रखेगी, चलिसनों बा द्वावित करें, आमबे के दो बरावर के टुकडिलें, इनमें एक को मन में कोई भी संकल्व लेकर बहते हुए पानी में बहा दें, आपका संकल्व जरूर पुरा होगा, दोस्तों ध्यान में रखें, कोई भी काम सुरू करने से पहले गुड़ या मिठाई खायें और पा आप तो सच्ची दिल से कॉमेंट बक्स में ओम सुर्याय नमा जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें, धन्यवाद